तो हेलो आइज गुद मॉर्णिंग कैसे हैं आप सबाई हो पच्छी होंगे तो अभी थोड़े पहले मैं डॉक्टर को दिखा क्या हूं जल से दिखा क्या है मैं हम लोगों ने गारी बाहर खड़ी की तो जो हमारी वो पारो है एक कुदिया का नाम है पारो तो बाहर बैठी अभी और अभी अभी मैंने देखा कि इसकी बीबी हुए छोटे-छोटे से बहुत प्याहि लग रहे है तो चलिए आप लोगों भी दिखाती हूं उसलिक मुझे लग रहा था कि पारो के डिलेवरी होने वाली है तो मैंने इसको मिठाई भी खिलाई थी और खाना भी खिला तो अभी मैं पारो को फिर से मिठाई खिलाने वाली हूं कि वह हमारी फ्योड़ेत है और हमारे घर से बाहर कहीं नहीं जाती है अब पारो तुम्हारा बेबी कहां है यह है इसको अंदर की तरफ करो पारो एक ही हुआ है क्या अरे यार यह तुमारा घर तो बहुत भारी है दबना जाए अंनु ये दबना जाए देखो ये गिर रहा है अरे गरा मुझे नहाना ही तो है है और ठ्यूंक्स Łamajay covered um और यह तो बाहर निकला है अरे यह परेरे रहे रहे वह थो कहां कहां हना हना है है क्या अले ले ले कितना क्यूट लग रहा है हां बेबी देखो तो इधर इधर देखो अले ले ले अभी तो तुमारी आंके भी नहीं खुली है चलो अंदर चलो अरे चलो ममा पास चलो अपनी भूग लगी है क्या भूग लगी है क्या चलो अंदर चलो अहां अले ले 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 दंतेरस के दिन हुआ है मारा बेबी ये देखो इसने टीका भी लगाया हुआ है कल दीपा वली मनाएंगे चलो अंदर ये क्या है नो अले ले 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 चलो तुमको तुम्हारे मत पास छोण दे भाई लो इस बोरें बैठो अराम से लो पारो तुम मीठा ही खालो लो खाओ मीठा है खालो नहीं खाओगी क्या पेडा खाओगी पेडा अब ये खी हुआ है क्या अनू खालो जब भूक लगे तो इसको भी खाले न ठीक लो छोड़ो छोड़ो पैरटाओ लो चावल खाओगी लड़ू खालो हाँ लड़ू खालो इसको बाद में खाले न हाँ क्या क्या दर्द हो रहा है क्या ठीक हो जाएगा लड़ू अच्छा तो है अभी धान्दू आ जाए का धान्दू खा लेगा फिर धान्दू आ के पूरा लड़ू खा जाएगा एक बार में नहीं जल्दिस खा लो तुम खा लो ना लड़ू लो खाव क्यों खालो खालो चल अच्छा राम करो तो ठेक अभी मैं आती हूं फिर जो यह पारो है जब यह पारो हुई थी न तो पारो चार चार भाई बहन थे जिन में से यह पैदा हुए थे तो बहुत जादा ठंड पड़ रही थी तो मैक्सिमम एक महने के अंदर तीन जो इसके भाई बहन थे पारो के सब मर गए थे तो सिर्फ पारो बची थी तो हम लोगों ने पारो को खिला निकलाने में बहुत मेनत करी और थोड़ी सी जब हस्ट पुष्ट हुई थोड़ा यह भी बिमार हो गई फिर हम ने इसका अच्छे से ख्याल रखा ठंडियों में इसके लिए एक हम लोगों ने ज देते थे और उना के भी ठादेते थे तो वहीं आराम से वह सो जाती थी फिर सुबह उठ जाती थी रात में फिर वहीं चली जाती थी और अब उसकी डिलेवरी हुई है उसका एक बेबी हुआ है जिकी बहुत ही प्यारा है अभी मुझे लग और होंगे लेकिन अभी हम आया और इंस तो मैं और इंस खूंगी और जो लोग चाला लगा रहें चली हम आपको उनको दिखाते हुआ है यहां तो बहुत धूप है अभी दूप है मैं कही रहा है यहां पे खड़ी हो जाओ पोन रख लो जेब में वीडियो उठा भाई शीदो उठाओ ही रहो जीज में एक टेकानियो लगाओ इधर कर दो सामने वाले घर में जाला लग गई पुलती देर से ही दो लो दो लो जालर नहीं लगा पा रहे हैं पोटो बड़ी आ रही तुमारी कहां है कटर लो पकड़ो मार बुड़ी ओं मार दादिया का चिल्ला रहे हैं कर दादी खेत में कोई की भाई साइग उस गई है मुझे जाफ करना आए अब ही अपना रोम और अम्मा जा रहे हूं निचे एक बार पारो को देखूं यह वर उसके साथ परो अपने घर से निकल कर बाहर बैड़ गई है हां ठीक साइद उसको दर्द हो रहा है इसे लिए अब कितने दे दिया एक दो तीन तीन बच्चे दिया पार ओ चौर एक यह छुपा आए सबसे बड़ा यह है फिर वो है फिर एक वो है एक यह है चौर एक पांच पैर के नीचे छुपा है यह पांच बच्चे दिया पारों है तो अभी खाना है मुझे पालक और दादी अपने खेत में तोड़ रही है पालक तो में पीछे से जांगी दादी पास पालक लेने मेरे घर में यह जालव लग गई अभी अंधेरा नहीं है न अब ही रात में दिखाऊंगी तब बहुत अच्छी दिखेगी डादी खेत में गोभी तो बहुत अच्छी है क्या में थी अच्छा फूल बहुत अच्छे अच्छे लगें वह दिख रहा है मेरा लच्छ एक सेकेंड वह खड़ी है मेरी कार एंड वह लाइडिंग जल रही है और यह है हमारी दादी हाँ भाई साथ य्दि बहुत पैसे वाली है वहां से वहां तक जो खेट दिखाई दे रहे हैं यह बांग जहां पर हमारा घर बना हुऊ यह साब दादी का था अब लोगों ने जब खडेदा था तो यह था पूरा भाई साब उस पेड़ के पास से लेके वहां यहां तक पूरे खेट दादी के हैं यहां पर सारे घर नए बन गए हम इधर से यह पीछे से कांट आंट लगे हुए नप गर के पीछ आओ ठोड़ा दूर से करांदेग पेड़ के पास से हमाई तबियत खरा थी तो हमाई से खड़े होगा थे हम कहां पहिचान नहीं पाई हैं हाँ जब कहां मुरी बेंच होगे हैं तो हम कही पालक मुरी बेंच ही लिगा तो वह आबागा है इसकी बाद भाई हम सामका टाइम है और खेतों में बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा ह लेकिन ठंडी में लग रही है कि ओस गिर रही है और यह उस जुकाम का कारण बन सकती है और तब्यद कराव हो सकती है इसलिए मुझे जल्दी घर जाना चाहिए तो अम मैं निकलती हूँ घर के लिए दादी से मैंने पालक और धनिया ले लिए और अब उस साइट जाओंग तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में तब तक के लिए बाई और अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लागा हो तो लाइक से और सब्सक्राइब जरूर करें